Listen carefully everyone. आज 27 तारीख है और Meghalaya और नागालैंड, पूर्वोत्तर भारत के दो राज्य Meghalaya और उसके पूरब में नागालैंड में आज विधानसभा का चुनाव है और ये चुनाव 9 बजे शुरू हो चुका है और ये लास्ट होगा शाम के 5 बजे। तो ध्यान में रखना है इस चीज को। अच्छा, 9 बजे नहीं 7 बजे ही शुरू हो गया है, I am so sorry. Meghalaya में और नागालैंड में आज सोमवार 27 फरवरी को विधानसभा के चुनाव होने शुरू हो गए। दोनों जगह 60-60 सीटें हैं, लेकिन ध्यान देंगे Meghalaya में एक उम्मीदवार की मृत्यु हो जाने की वजह से 59 सीट पर इलेक्शन हो रहे हैं, जबकि नागालैंड में एक उम्मीदवार निर्विरोध चुन लिए गए, क्योंकि दो ही वहां से थे, एक बीजेपी से थे, एक और पार्टी से थे। तो कांग्रेस पार्टी वाले ने अपना उम्मीदवारी वापस ले ली, तो बीजेपी का उम्मीदवार अकेला रह गया, तो उसको चुनाव आयोग ने डिक्लेयर कर दिया विनर। तो एक तो ऑटोमेटिकली निर्दलीय यूं ही जीत गया, तो 59 बच गए। तो संयोग देखिए, एक Meghalaya में डेथ कर गए उम्मीदवार, तो 59 पे इलेक्शन हो रहा है जबकि सीट 60 है। नागालैंड में एक निर्विरोध चुन लिए गए कि उसके अगेंस्ट कोई बचे ही नहीं, तो वो सिलेक्ट हो गए, तो वहां भी 60 की जगह 59 हो गया। तो याद रखिएगा दोनों के सीट 60-60 हैं, पर चुनाव 59-59 पर हो रहे हैं आज। यही टेक्निकल पॉइंट है। तो 7 बजे चुनाव शुरू और शाम के 4 बजे समाप्त। मतदान के नतीजे 2 मार्च को आएंगे, ठीक है, और बहुत सिंपली एंड सोबर। अब आइए लिविंग रूट ब्रिज, यहां देखिए बता रहे ये चुनाव से जुड़े अधिकारी जो हैं अलग-अलग जगहों पर जा रहे हैं Meghalaya के विधानसभा चुनाव के लिए, ठीक है, चुनाव सामग्री लेकर। उसी संदर्भ में एक तस्वीर आई है जो देखिए एक नदी को क्रॉस कर रहे हैं, जिसमें पुल जो है ना, पेड़ के जो लताएं होती हैं उनसे यह पुल बनाया है। तो इसका नाम कितना अच्छा है, living root bridge. Living root bridge मतलब क्या हुआ, पेड़ का जो जड़ें हैं, जिंदा जड़ें, मरी हुई नहीं है, जिंदा जड़ें हैं, उस जड़ों से कितना अच्छा पिरो करके ये छोटा सा ब्रिज बना हुआ है। तो इसका नाम है लिविंग रूट ब्रिज। तो ये लिविंग रूट ब्रिज कहां है बेटा, तो हम कहेंगे सोहरा नोगरीट में, जो Meghalaya के विधानसभा का एक क्षेत्र है, सोहरा नोगरीट में। तो ये that is important. यहां का स्थानीय जनजाति लोगों ने इसे तैयार करके रखा है, कितना अच्छा है, घूमने में कितना अच्छा लगेगा। तो आपने दो जानकारी ले ली, तीसरी जानकारी भी दे रहा हूं, ध्यान देंगे, स्पोर्ट्स रिलेटेड जानकारी है तीसरी, हरियाणा से है।
क्या ध्यान देंगे, 10 से लेकर 14 मार्च तक, यानी 10 से 14 मार्च तक 26वीं वार्षिक खेलकूद प्रतियोगिता की मेजबानी इस बार हरियाणा करेगा, जिसमें 2500 प्रतिभागी अपना दमखम दिखाएंगे और 225 प्रकार के खेल होंगे, प्रतियोगिताएं होंगी। तो याद रखिएगा 2003 में भी वार्षिक खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन और 2013 में भी कर चुका है और 2023, यानी प्रत्येक 10 वर्ष पर हरियाणा को यह मिल रहा है वार्षिक खेलकूद प्रतियोगिता आयोजन कराने की जिम्मेवारी ले रहा है। तो याद रखिएगा कहां होगा, कब होगा, ये क्वेश्चन आपके हो गए। तो देखा आपने तीन क्वेश्चंस उठा लिए, लिविंग रूट ब्रिज, Meghalaya और नागालैंड के चुनाव में सीट्स कितने पे इलेक्शन हो रहे हैं, और तीसरा जो है आपने देखा कि वार्षिक खेलकूद प्रतियोगिता कहां आयोजित होने जा रही है। डन, नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं।